मैं विकास कुमार आपका स्वागत करता हूँ फिर से एक बार इस यूट्यूब के चैनल पे। और आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा binary multiplication. इसके पहले मैंने बाइनरी से रिलेटेड तीन वीडियोस बनाए, जिसमें मैंने बाइनरी का इंट्रोडक्शन दिया पहले वीडियो में, दूसरा है मैंने Binary Addition, तीसरा मैं Binary Subtraction, और जो चौथा वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ उसमें Binary multiplication के बारे में मैं बताऊँगा। इसके बाद वाले वीडियो में मैं बाइनरी डिवाइडेशन के बारे में बताऊँगा। तो हम लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि हम लोग बाइनरी डिजिट्स को कैसे ऐड करें, कैसे सब्ट्रैक्ट करें, कैसे मल्टीप्लाई करें, कैसे डिवाइड करें। कई लोगों ने मुझसे ये भी ये भी पूछा कि ये क्या भाई, आप computer के सब्जेक्ट में ये मैथ क्यों पढ़ा रहे हो। तो ये हम लोग के लिए बहुत ही ज़रूरी है इसको कन्वर्ट करना। कन्वर्सेशन ये is most important for the binary digits, because you know well that I have worked on the computer and the computer have converted it into the binary, binary digits, and after this it have to convert it in um, our language, our own language, and then after we can suggest that and we can understand that what is computer uh, giving us, okay, as the output. तो हमारे कहने का ये मतलब है कि जब हम लोग कोई भी वर्क करते हैं तो बाइनरी डिजिट्स में ही होता है, भले ही हमारी नज़र में कुछ भी हो, और उसे कन्वर्ट करने के बाद वापस भी हमें हमारे लैंग्वेज में दिखाता है, लेकिन इसके बीच में जो भी computer हमारे वर्क को करता है, चाहे वो हमारा इंस्ट्रक्शन हो या कमांड हो या जो भी हो, वो एक बाइनरी डिजिट्स के रूप में ही एक्सेप्ट करता है। तो Binary multiplication हम लोग देखते हैं क्या होगा, लेकिन इसके पहले मैं एक बार फिर से आपसे कहूँगा कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको हमारी इस तरह की जो भी एजुकेशनल वीडियोस हों, जो आपके लायक हो, जो आपको पसंद हो, उसे आप देख सकें ईजिली। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं इसमें Binary multiplication में हम लोग क्या क्या वर्क करेंगे और कैसे हम लोग का Multiplication होगा। ये multiplication जो मैं बताने जा रहा हूँ वो बिल्कुल ही ईजी है, बिल्कुल ही ईजी है, जैसे हम लोग अपने लाइफ में मल्टीप्लाई करते हैं उस टाइप का। तो इसके कुछ रूल होते हैं, देखिए मैंने रूल भी आप लोगों को बता दिया है। जो रूल होते हैं, आपका रूल क्या है, तो ज़ीरो से अगर देखिए मल्टीप्लाई की जगह पे मैंने स्टार लगाया है, क्योंकि मैंने पहले भी आपको बताया है, अगर आप मेरी कंटिन्यू सारी वीडियोस को देखते आ रहे हो तो आप लोगों को पता होगा कि कीबोर्ड्स में जो होते हैं मल्टीप्लाई के मार्क जो होते तो एक्स तो होता है, लेकिन एक्स अगर हम लोग अप्लाई करेंगे तो वो वर्क नहीं करेगा। हम लोग मल्टीप्लाई के लिए स्टार को अप्लाई करते हैं। ओके, तो वन ज़ीरो से ज़ीरो को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो आएगा। जैसे हम लोग जनरली वर्क करते हैं उसके अनुसार ज़ीरो से ज़ीरो को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा वैल्यू जो आएगा वो ज़ीरो आएगा। आप जानते हो वन से ज़ीरो को मल्टीप्लाई करेंगे तो भी ज़ीरो आएगा। मतलब ज़ीरो को अगर हम लोग किसी भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा वैल्यू जो आता है वो ज़ीरो आता है। बिल्कुल ईजी है ये, ऐड और सब्ट्रैक्ट से तो बिल्कुल ही ईजी है। जब ऐसे मुझे काम करना है जैसे हम लोग सब मल्टीप्लाई करते हैं अपने मैथमेटिकल्स वर्क के लिए।
इसके बाद थर्ड जो रूल है zero to multiplied by one then after we will find the zero. अगर ज़ीरो से हम लोग वन को मल्टीप्लाई, मैंने पहले ही बताया कि अगर ज़ीरो को किसी भी नंबर से आप मल्टीप्लाई करो तो आपका वैल्यू जो आएगा वो ज़ीरो ही आएगा। Okay, and then after one into one equal one. अगर हम लोग वन से वन को ही मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा वैल्यू जो है वो वन ही आएगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस रूल को समझ गए होंगे। अगर आप लोग इस रूल को समझ गए हो तो हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे, आगे देखेंगे हमारा कुछ आ, क्या मल्टीप्लाई का कुछ क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए ये आपका क्वेश्चन है zero one zero zero one को मल्टीप्लाई करना है वन ज़ीरो से, तो हमारा कितना वैल्यू आएगा, कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। बिल्कुल ही इजी स्टेप है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा वैल्यू कितना आएगा, मैंने पहले भी आपको बताया, rules भी आप लोग देख लेंगे कि ज़ीरो और वन को अगर हम लोग ज़ीरो में किसी भी नंबर से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा वैल्यू आता है ज़ीरो। तो हम लोग ज़ीरो और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा वैल्यू आएगा ज़ीरो। और इसके बाद बाकी जितने भी है वन टू थ्री फोर सबको बारी बारी से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे। चूँकि ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना है तो ज़ीरो ही मेरा वैल्यू आएगा, चाहे वो नंबर कोई भी हो, चाहे कोई भी नंबर हो। अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं ज़ीरो से तो उसकी वैल्यू आएगी ज़ीरो। ओके, मैं बार बार रिपीट करता हूँ, एक ही चीज़ को मैं दो बार तीन बार रिपीट करता हूँ। हो सकता है आपको अच्छा भी ना लगे, लेकिन मैं इसलिए रिपीट करता हूँ कि आप लोग भूले मत। हो सकता है आपने नहीं देखा हो या आपने नहीं सुना हो या कोई वजह भी हो, लेकिन आप बार बार रिपीट करने से ना वो आपके माइंड में बिल्कुल बैठ जाएगी। और वैसे ही हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे जैसे हम लोग वो जनरली लैंग्वेज में यूज करते हैं, जनरल लैंग्वेज में हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं मैथमेटिकल वर्क के लिए। ओके, ये करने के बाद मुझे देखना है फर्स्ट डिजिट को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, अब मुझे सेकंड डिजिट से करना है, वन से मल्टीप्लाई करना है, बाकी चारों में ऊपर में जो वन जीरो जीरो वन लिखा हुआ है तो राइट हैंड साइड से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, आप लोग जानते हो। और राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करने के बाद जब हम लोग सेकंड डिजिट का मल्टीप्लाई करते हैं तो एक स्पेस हम लोग छोड़ते हैं। ओके, तो एक स्पेस जब हम लोग छोड़ेंगे तो हमारा जो मल्टीप्लाई होगा वन में वन से, तो हमारा वन से वन, वन में वन से मल्टीप्लाई करने के बाद मेरा जो वैल्यू आएगा वो आएगा आपका वन, और ये जो वन है वो बिल्कुल एक स्पेस छोड़ने के बाद आएगा जैसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। इसके बाद वन में ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, चूँकि उसमें ज़ीरो आ गया तो हमारा वैल्यू ज़ीरो आएगा। इसके बाद हम लोग फिर वन से ज़ीरो में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा वैल्यू वहाँ भी ज़ीरो आएगा, क्योंकि इसमें भी ज़ीरो का वैल्यू आ गई, जहाँ भी ज़ीरो आती है तो हमारा वैल्यू जो होता है वो ज़ीरो ही होगा, चाहे वो किसी भी नंबर से आप मल्टीप्लाई करें। इसके बाद हम लोग आते हैं वन में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, बिल्कुल सेम प्रोसेस। अगर हम लोग वन में वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा वन आएगा, क्योंकि वन का टेबल अगर हम लोग वन टाइम पढ़ेंगे तो one is one two one, one one जा वन is one.
वन, वन ही आएगा। वन से हम लोग वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा। तो इस तरह से हमने मल्टीप्लाई कर लिया। अब मेरा वर्क होता है क्या, मल्टीप्लाई करने के बाद अगर टू डिजिट्स का multiplication हम लोग करते हैं तो इसके बाद हमारा काम होता है ऐड करना। जो ऊपर लिखे हुए हैं और जो नीचे लिखे हुए हैं उन दोनों को हम लोग ऐड करेंगे। तो ध्यान देंगे आप लोग, एक तो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया और ऐड, ऐड चूंकि पहले भी मैंने आपको ऐड बताया था, अगर आपने ऐड वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे देख लेंगे कैसे हम लोग ऐड करेंगे। इसमें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब्ट्रैक्ट और ऐड दोनों का लिंक सेंड कर दूंगा, आप लोग उसे अच्छे से देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं है तो ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं है, तो अगर हम लोग इसको ऐड करेंगे तो क्या मेरा वैल्यू आएगा, ज़ीरो आएगा। इसके बाद बगल में हम लोग आते हैं, ज़ीरो और वन को ऐड करना है मुझे। ज़ीरो और वन को जब हम लोग ऐड करेंगे तो ज़ीरो और वन का रूल होता था, ज़ीरो में वन ऐड करेंगे तो हमारा वैल्यू आएगा वन। और इसके बाद सेम प्रोसेस बगल में भी आपका ज़ीरो आया हुआ है तो लेफ्ट हैंड साइड में भी ज़ीरो आया हुआ है, उसमें भी हम लोग ऐड करेंगे तो वही वैल्यू आएगी, बिल्कुल सेम आएगी। इसके बाद हम लोग वन देखते हैं, वन के ऊपर और नीचे कुछ नहीं है तो हम लोग वन को वैसे ही उतार देंगे जैसे वन आपका लिखा हुआ है। तो इस टाइप से आपने जो देखा हम लोग वर्क करते हैं, बिल्कुल इजी है, मल्टीप्लाई कोई टफ नहीं है। जैसे आपको मल्टीप्लाई आती है आप लोग मल्टीप्लाई जैसे करते हो उस तरह से हम लोग मल्टीप्लाई इसका भी करेंगे। तो इस तरह से मेरे आंसर आ गए। यहाँ पे मेरी वैल्यू जो आ गई one zero zero one zero, मेरा आंसर जो है आएगा, इन ब्रैकेट में हम लोग लिखते हैं ना बाइनरी डिजिट्स को कैसे लिखते हैं आप लोगों को बता दिया हूँ मैं पहले ही। तो इस तरह से मेरा आंसर ये आएगा one zero zero one zero binary. Okay, one zero zero one zero binary हमारा आंसर आ गया। अब अगर इसमें आपको कोई कन्फ्यूज़न है मल्टीप्लाई में तो आप पूछ सकते हो, लेकिन हमें तो नहीं लगता है कि आपको मल्टीप्लाई में कोई कन्फ्यूज़न होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है जैसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, अलग से दिमाग लगाने की कोई भी आवश्यकता नहीं, बिल्कुल ईजी है। फिर भी अगर आपको कहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछेंगे, मैं आपको बिल्कुल सपोर्ट करूंगा कि how to multiply, कहाँ पे क्या दिक्कत हो रही है आप मुझे पूछेंगे। आ, अगर आपको कन्फ्यूजन होती है तो एक बार फिर से वीडियो को देख लेंगे, इसके बाद भी अगर कन्फ्यूजन दूर नहीं होता है तो हमसे पूछेंगे, ठीक है। तो आ, आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको मल्टीप्लाई कैसे करते हैं बिल्कुल इजी स्टेप से मैंने बताया है, बिल्कुल छोटे-छोटे एनिमेशन बना के मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ताकि कोई भी कन्फ्यूज़न आप लोगों का जो है वो दूर हो जाए। तो आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग वेट करेंगे जिसमें मैं आप लोगों को डिवाइड बताऊंगा। ओके।